बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। राजा का निर्णय। कहानी एक समय की है जब दो प्राचीन राज्य एक साथ बैठकर एक महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए मिले। ये दो राज्य, राजा विक्रम सिंह का राज्य और राजा विजय सिंह का राज्य, कभी-कभी आपसी विवादों के चलते अपने बीच के समस्याओं का समाधान ढूंढने के लिए मिलते थे। इस बार की मुलाकात भी बहुत महत्वपूर्ण थी क्योंकि दोनों राजा एक ही जगह एक साथ आए थे ताकि वे अपनी तकरीबन आधी सीख वाली सगाई का पूर्ण कर सकें। राजा विक्रम सिंह और राजा विजय सिंह ने दोनों ही राज्यों के लिए अपने उपाय और मान्यताओं का संकेत किया। एक ओर राजा विक्रम सिंह ने अपने योग्य और निर्णायक दृष्टिकोण की महत्वपूर्णता को बताया और दूसरी ओर राजा विजय सिंह ने समाज के एकता और प्यार की महत्वपूर्णता को दर्शाया। राजा विक्रम सिंह ने कहा, हमें अपने राज्य को आगे बढ़ाने के लिए योग्य और समर्थ नेता की आवश्यकता है। हमें एक ऐसे व्यक्ति को चुनना चाहिए जो हमारे राज्य के विकास के लिए समर्थ हो। राजा विजय सिंह ने उत्तर दिया, हाँ, आप सही कह रहे हैं, लेकिन जब भी हम किसी को नेता चुनते हैं, हमें यह भी देखना चाहिए कि वह समाज में आपसी समझ और प्यार की भावना को प्राथमिकता देता है। राजा विक्रम सिंह और राजा विजय सिंह के बीच की चर्चा बढ़ती गई और वे अपनी बातें विशेषज्ञों के साथ साझा करने लगे। वे दोनों एकमत हुए कि नेता का चयन तभी सही हो सकता है जब उसमें नेतृत्व की क्षमता और समाज के साथ जुड़े रहने की भावना हो। दोनों राजाओं ने इस मुद्दे पर सहमति प्राप्त की और एक नए नेता का चयन करने का निर्णय लिया। वे ने एक युवा और उम्मीदवार चुना जिसने समाज के साथ अपनी बातें साझा की थी और जिसमें नेतृत्व की क्षमता है। इस नए नेता का चयन होने के बाद राजा विक्रम सिंह और राजा विजय सिंह ने एक दूसरे के हाथ मिलाकर अपने समस्याओं का समाधान ढूंढने का निर्णय लिया। वे समझ गए कि सही दिशा में आगे बढ़ने के लिए उन्हें एकता और प्यार की भावना के साथ काम करना होगा। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि नेता का चयन करते समय हमें उनकी क्षमताओं को ही महत्वपूर्ण नहीं मानना चाहिए, बल्कि उनके समाज के साथ जुड़े रहने की भावना और सभी का हित सोचने की क्षमता को भी महत्व देना चाहिए। इससे हम सभी एक साथ बढ़ सकते हैं और समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।